Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे वुलन की a line kurti की cutting और stitching. ये बहुत ही प्रिटी सी कुर्ती है, तो इसको घर में बनाना बहुत ही आसान है। और इसका जो गला और बाजू का डिज़ाइन है ये एंकर थ्रेड से मैंने बनाया हुआ है। आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा। और बहुत ही ब्यूटीफुल ए लाइन ये कुर्ती है। ये देखिए, साइड पे मैंने हुक्स दी हैं जिसमें कि हम ये डोरी अटैच करके इसकी फिटिंग दे सकते हैं और ये और भी ग्रेसफुल सा इसको लुक मिल जाता है डोरी से। तो मोस्टली सबके पास ऐसी डोरी पड़ी ही होती है, रेडीमेड कुर्तीज़ में आती ही हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आप कोई भी अपनी बेल्ट या फिर फैब्रिक की ही डोरी बना के इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऐसे इसको हम टाई कर सकते हैं। तो ये बहुत ही प्रिटी सी a line kurti है। तो ये बंद घेरे की कुर्ती है, तो बहुत ही प्रिटी और स्टाइलिश पहनी हुई ये लगती है। तो ये देखिए, ये मैं आपको इसको वेयर करके दिखाती हूँ। तो बहुत ही स्टाइलिश ये कुर्ती की लुक निकली है। तो हमें इसकी कैसे cutting और stitching करनी है, अगर आपको ये जानना है तो आप ये वीडियो लास्ट तक देखिए। तो ये मेरे पास ढाई मीटर फैब्रिक है। तो ये बहुत ही बढ़िया सा जो वुलन का फैब्रिक होता है वो है। आप किसी भी प्रिंट का ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे चेक लिया है। तो ये बहुत ही प्यारा सा पीस मुझे मार्केट से मिल गया था और इसका बहुत ही ब्यूटीफुल सा कलर है। तो इसको फोर फोल्ड करके हम बिछा लेंगे। बंद साइड जो है वो हमें अपनी तरफ रखनी है और जो खुली साइड है वो अपोजिट साइड रखनी है। तो फोर फोल्ड करने के बाद सबसे पहले तो हम इसकी लेंथ चेक करेंगे जो कि छियालीस इंच है। तो हम ये पूरी लेंथ रख देंगे क्योंकि ये ए लाइन जो कुर्ती है ये जितनी लंबी हो उतनी ही अच्छी लगती है। और यहाँ से विड्थ वाइज हमें सेवनटीन कम से कम रखना होगा क्योंकि इसका घेरा थोड़ा खुला ही होता है। तो अब हम ऊपर की मेजरमेंट करेंगे। तो ऊपर से सबसे पहले तो हम तीरे की मार्किंग करेंगे। तो अगर आपका तीरा एट इंच है तो सेवन एंड हाफ इंच है तो आप यहाँ पे से एट इंच लेंगे क्योंकि हाफ इंच हमें बढ़ा के लेना होगा। तो एट इंच मैंने यहाँ पे तीरा लिया है। तो इसके बाद हम जो आर्म होल है उसको सेवन एंड हाफ इंच लेंगे। तो साढ़े सात इंच पे हम मार्किंग कर देंगे और लाइन ड्रॉ कर देंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे हम सेवन एंड हाफ इंच हमने लिया है। और अब हम ये देखिए यहाँ से सेवन इंच नीचे की ओर लेंगे और टोटल बीस इंच लेंगे, जिससे कि परफेक्ट हमारी कुर्ती की cutting हो जाएगी। और यहाँ पे तीन लाइनें हम ड्रॉ कर लेंगे। बीस इंच तक तीन लाइनें ये हम ड्रॉ कर लेंगे। तो इससे हमें बहुत आसानी हो जाएगी कुर्ती की मेजरमेंट करने के लिए।
तो जितनी भी आपकी मेजरमेंट है कुर्ती की उसी के हिसाब से आप ये यहाँ से लेंगे। तो अपनी फिटिंग के अकॉर्डिंग यहाँ से हमें लेना होगा कुर्ती का। तो ये देखिए, ये मैंने अपनी फिटिंग के हिसाब से इसकी मार्किंग कर ली है और ड्रॉ कर दिया है। और यहाँ से एक इंच लेंगे आर्म होल के लिए, तो दो इंच हम बढ़ा बढ़ा के रखेंगे फैब्रिक को कि मार्जिन होगा जो कि हमें कल को इसको अगर लूज़ करना हो तो हमें ये मार्जिन बहुत काम आता है। तो कम से कम दो इंच मार्जिन हमें कुर्ती में रखना ही चाहिए। तो लेग शेपर की हेल्प से यहाँ से मैं ए लाइन का शेप देंगू दूंगी इसको। तो अगर आपके पास लेग शेपर नहीं भी है तो भी आप कॉर्नर तक ऐसे ए लाइन शेप अपने अकॉर्डिंग दे सकते हैं। तो लेग शेपर की हेल्प से बहुत अच्छे से इसकी ए लाइन शेप निकल के आ जाती है। तो अब ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसकी कटिंग कर देंगे। तो सबसे पहले ऊपर से हम इसकी कटिंग स्टार्ट करेंगे। तो आर्म होल से करते हुए ये जो दूसरी वाली मार्किंग हमने की है, जो कि हमने मार्जिन वाली लाइन ड्रॉ की है, उस लाइन के ऊपर से हम इसको सारी कुर्ती को कट कर देंगे। तो बहुत आसानी से हमारी ये a line kurti की कटिंग जो है वो हो चुकी है। तो देखिए, ये कटिंग करने के बाद इसकी जो फ्रंट की है आर्म होल की कटिंग, वो हम जब सिलाई करेंगे तभी करेंगे। और इसका जो गला है वो भी मैं जो चिपकाने वाला गला होता है उससे आपको बना के दिखाऊंगी, इसलिए मैंने गले की कटिंग नहीं की है। तो बाजू के लिए अब हमारे पास ये दो पीस फैब्रिक के ही बचे हैं, तो इसमें हमें जोड़ डालना होगा और जोड़ में भी हम एक अच्छा सा डिज़ाइन देंगे जिससे कि बहुत ग्रेसफुल सी लुक आ जाएगी। तो एट इंच कम से कम हमारे पास होना चाहिए फैब्रिक चौड़ाई में, और तीन इंच की मार्किंग करके हम यहाँ से लाइन ड्रॉ कर देंगे। इससे हमें बहुत हेल्प मिल जाएगी आर्म की कटिंग करने के लिए, स्लीव की कटिंग करने के लिए। तो यहाँ से सिक्स इंच हम लेंगे। तो देखिए यहाँ से ऐसे शेप दे देंगे बाजू की, और सिक्स इंच पे ऐसे हम मार्किंग करते हुए बाजू की शेप दे देंगे। और अब हम ये जो है बाजू इसको कट कर देंगे। तो ये हमारी फुल स्लीव जो है रेडी हो चुकी है। तो फुल स्लीव ही हमें इस कुर्ती में रखनी होगी क्योंकि ये विंटर की कुर्ती है। तो इसके ऊपर जोड़ डलेगा और उस पर हम एंकर थ्रेड से डिज़ाइन बनाएंगे, वो मैं आपको बाद में दिखाती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम इसकी stitching करेंगे। ये ऑलमोस्ट इसकी सारी कटिंग कुर्ती की हो चुकी है। बहुत आसान है ए लाइन की कुर्ती जो है वो घर में बनाना और उसकी कटिंग एंड stitching करना।
तो चलिए अब हम इसकी cutting stitching करते हैं। तो stitching के लिए ये देखिए, जो बचा हुआ फैब्रिक है इसको मैंने बिछाया हुआ है उल्टा। तो उसके ऊपर जो चिपकाने वाला होता है गला, वो मैंने बोट नेक इसके ऊपर रखा है। इसके ऊपर बोट नेक बहुत ही अच्छा लगेगा। तो ये दूसरा जो है वो भी पीछे का भी हम बोट नेक ही बनाएंगे। तो ये जो शाइनिंग वाला पार्ट होता है उसको हम फैब्रिक की तरफ करेंगे। तो देखिए इसको हमें कैसे चिपकाना है। अब हम उल्टा कर लेंगे इसको और तेज़ गरम प्रेस करके इसके ऊपर हम अच्छे से घुमाएंगे। तो जो इसकी गम है जो कि चिपकाने वाले जो गले पे लगी होती है पैटर्न पे, वो मेल्ट हो जाती है और बहुत आसानी से जो गला है चिपक जाता है। ऐसे अगर हम कुर्ती का गला बनाते हैं तो बहुत ही सफाई से हमारा जो गला है वो बन जाता है। तो इसको अच्छे से हम स्टिक कर लेंगे। ये देखिए, ये अच्छे से हमने स्टिक कर लिया है। ये उल्टी और हमें लगाना होता है गले का पैटर्न फैब्रिक की उल्टी और। तो सेम उसी प्रोसीजर से हम जो बैक का है वो भी गला ऐसे ही स्टिक कर लेंगे। तो दोनों गले जो हैं वो स्टिक हो चुके हैं। अब इनकी हम प्रॉपर cutting कर लेंगे। कम से कम एक इंच या डेढ़ इंच का मार्जिन रखते हुए, जो कि हमें अंदर फोल्ड करना है उसको रखते हुए बाकी का एक्स्ट्रा फैब्रिक हम सारा कट कर देंगे। ऊपर का जो पार्ट है वो भी एक्स्ट्रा जो हमारे पास है वो भी हम कट कर देंगे। तो ऐसे ही दोनों और हमें कर देना है। और जो हमने छोड़ा है मार्जिन फैब्रिक का उसको हम अंदर की ओर करके पूरी सिलाई लगा देंगे। ये देखिए, अंदर की ओर फोल्ड करते हुए ये सिलाई लगा देंगे। इससे हमारा जो गला है बहुत सफाई से बन जाता है। तो इसको अच्छे से फोल्ड करते हुए ये सारी सिलाई हम लगा देंगे। तो दोनों तरफ ऐसे ही हम गले को अच्छे से स्टिच कर लेंगे सेम उसी प्रोसीजर से। तो मैंने दोनों गले जो हैं वो कर लिए हुए हैं। तो अब हम गले को कैसे हमें अटैच करना है, ये दोनों फैब्रिक जो है हमारा कुर्ती का और जो गले का पैटर्न है इनके सेंटर में मैंने कट लगा लिया है ताकि जब हम इसको लगाएं तो ये बिल्कुल सेंटर में ही लगे। तो कट से कट को मिलाते हुए ये देखिए, ये नीचे का फैब्रिक जो है वो सीधा होना चाहिए और ऊपर गले का जो है वो उल्टा होना चाहिए। और इनको एक दूसरे के ऊपर सेट करके तो इसको हम पिन से अच्छे से सिक्योर कर लेंगे। तो अब हम सिलाई लगाएंगे और जो सिलाई है बिल्कुल टिकन के साथ साथ आनी चाहिए, टिकन के ऊपर नहीं हमें सिलाई लगानी है। तो टिकन के साथ साथ ये सिलाई जो है वो हमें लगानी है।
अगर हम टिकन के साथ साथ सिलाई लगाएंगे तो अंदर की ओर जब हमें फोल्ड करना है तो हमें बहुत ही आसानी हो जाएगी। तो इस कुर्ती में बोट नेक बहुत ही अच्छा लगेगा, लेकिन अगर आप चाहते हैं तो आप बैन वाला गला भी बना सकते हैं, वी नेक कोई भी गला आप इसमें बना सकते हैं। लेकिन मुझे इस कुर्ती में बहुत अच्छा लगा ये बना हुआ बोट नेक। तो इसके ऊपर एंकर थ्रेड से मैं डिज़ाइन करूँगी। तो जो अंदर का पार्ट है इसको अब हम कट कर देंगे, आधे इंच का मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई से हटके। तो जो सारा है फैब्रिक अंदर का इसको हम अच्छे से कट कर देंगे। तो अब ये जो अंदर का फैब्रिक है इसमें हमें सारे फैब्रिक में कट देने बहुत ज़रूरी हैं, क्योंकि कट लगाने से जो आ, हमारा गले का आ, फैब्रिक है वो अंदर की ओर अच्छे से टर्न हो जाएगा और बिल्कुल भी झोल नहीं आएगा, सफाई से अंदर की ओर टर्न हो जाएगा। इसलिए हमें कट ज़रूर लगाने चाहिए। तो देखिए ये अंदर की ओर अच्छे से टर्न हो गया है। तो बहुत सफाई से हमारा यू नेक जो है बोट नेक वो बन के रेडी हो गया है। तो सेम उसी प्रोसीजर से हम पीछे का भी गला जो है उसको अटैच कर लेंगे, क्योंकि सेम वही बोट नेक ये गला है तो इसको भी हम सेम उसी प्रोसीजर से स्टिच करेंगे। तो देखिए ये दूसरा भी गला जो है वो मैंने बना लिया है। तो बहुत अच्छे से हमारे जो दोनों गले हैं वो बन चुके हैं। अब हम ये दोनों जो कंधों की सिलाई है इनको लगा के दोनों जो है फ्रंट और बैक का पार्ट इनको आपस में जोड़ देंगे। ये देखिए अच्छे से सेट करते हुए फैब्रिक को अच्छे से डबल सिलाई लगाते हुए यहाँ से कंधे की दोनों ओर सिलाई लगा के हम दोनों पार्ट्स को ज्वाइन कर लेंगे। तो ये देखिए ये दोनों और हमारी जो है कंधे की सिलाई लग चुकी है और ये बिल्कुल परफेक्ट हमारा जो बोट नेक है बनके रेडी हो गया है। लेकिन इसमें एंकर थ्रेड से मैं सेम जो पैटर्न हमारी कुर्ती में दिया हुआ है चेक का, तो ब्लैक एंड वाइट थ्रेड से सेम उसी तरह से गले में और बाजू में मैं पैटर्न बनाऊंगी। लेकिन इसका वीडियो जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, क्योंकि अगर वो सारा डिज़ाइन मैं इस वीडियो में भी दिखाऊंगी तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और आप देख के बोर हो जाएंगे। तो इसलिए मैंने वो दूसरी वीडियो इसकी अपलोड कर दी है, आप डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक देख सकते हैं और आई आई बटन में भी आपको इसका लिंक मिल जाएगा। तो प्रेस की हेल्प से अच्छे से सबसे पहले हम गले को बिठा लेंगे आगे और पीछे से, ताकि जो हमें एंकर थ्रेड से डिज़ाइन करना है वो बहुत ही सफाई से बन जाए।
ये देखिए अच्छे से मैंने प्रेस की हेल्प से इसको बिठा लिया है। और ये देखिए एंकर थ्रेड से मैंने सेम उसी पैटर्न का जो डिज़ाइन है वो गले और बाजू पे वाइट एंड ब्लैक थ्रेड से बना लिया है। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है। तो गले पे वाइट एंड ब्लैक थ्रेड से मैंने ये डिज़ाइन बाजू पे और गले पे बनाया है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और आई बटन पे मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो अब हम साइड की सिलाई लगाएंगे, वो भी आपको अपनी फिटिंग के अकॉर्डिंग ये लगानी होगी। तो यहाँ से स्टार्ट करते हुए अपनी फिटिंग देते हुए, ये वैसे हमें बिल्कुल प्रॉपर फिटिंग वाली कुर्ती नहीं चाहिए होती है, ये अपने साइज़ से हमें एक डेढ़ इंच खुली ही रखनी होती है। तो ये नीचे तक ऐसे ही इसकी सिलाई जाएगी। तो क्योंकि इसमें स्लिट्स नहीं बनेंगी तो ये नीचे तक ऐसे ही सारी सिलाई चली जाएगी। तो इसका थोड़ा सा अगर लूज़ भी होगी तो कोई बात नहीं, क्योंकि इसमें हम डोरी अटैच करेंगे और वैसे भी ये लूज़ ही थोड़ी अच्छी लगती है a line kurti, इसकी हम बिल्कुल प्रॉपर फिटिंग नहीं कर सकते। तो ये एक तरफ तो मैंने सिलाई लगा दी है, सेम उसी प्रकार हम दूसरी तरफ भी इसकी सिलाई लगा देंगे। तो अब ये स्लीव्स तो रेडी थी हमारी, तो इसकी हम ये देखिए इसकी हम ये साइड की सिलाई लगा के स्लीव्स को रेडी कर लेंगे। सबसे पहले इस पे भी मैंने एंकर थ्रेड पे बाजू पे डिज़ाइन दिया है, तो आप इसका वीडियो देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन में, तो आपको इसका लिंक मिल जाएगा। तो ये सारी जो है सिलाई दोनों तरफ लगा के ये बाजू को हमें दोनों को रेडी कर लेना है। तो बहुत ही अच्छी सी ये फिटिंग वाली हमारी फुल स्लीव बनके रेडी है। तो अब हमें इसको कैसे अटैच करना है, तो फ्रंट की जो कटाई है वो मैंने शर्ट पे कर ली हुई है और अब स्लीव्स पे हम कैसे करेंगे, देखिए ये फ्रंट से थोड़ी सी छटाई कर देंगे हम एक इंच की, ताकि प्रॉपर हमारी जो है फिटिंग आ जाए। दोनों और फ्रंट की साइड हमें ये छटाई करनी होती है एक एक इंच का मार्किंग पे। तो अब हमें इसको ऐसे अंदर की ओर करते हुए ये सारी गोलाई में सिलाई लगा देनी है और स्लीव को कुर्ती के साथ अटैच कर देना है। तो डबल सिलाई लगाते हुए ये सारी जो है बाजू इसको अंदर की ओर करते हुए हमें अटैच कर लेना है। तो देखिए ये हमारी जो बाजू है वो अटैच हो चुकी है। सेम इसी प्रोसीजर से हमें दूसरी बाजू भी अटैच कर लेनी है। तो देखिए ये दोनों स्लीव्स जो हैं वो मैंने अटैच कर ली हैं। तो हमारी ऑलमोस्ट कुर्ती बनके जो है वो रेडी है। तो अब हम नीचे से इसको फोल्ड कर देंगे अंदर की ओर।
ये देखिए डबल फोल्ड करते हुए ये सारे घेरे में सिलाई लगा देंगे। तो बहुत आसानी से हमारी जो a line kurti है वो बनके रेडी हो जाएगी। तो देखिए ये सारा नीचे का घेरा जो है इसको हम अंदर की ओर एक डेढ़ इंच फोल्ड करके, डबल फोल्ड करके तो सारी घेरे पे सिलाई लगा देंगे। तो आधे घंटे में हमारी जो ए लाइन जो कुर्ती है वो बनके रेडी हो चुकी है। तो इसकी कमर पे साइड पे हम दो लूप्स बना देंगे, चाहे वो आप फैब्रिक के बना दें चाहे आप किसी भी डोरी के बना दें, तो ताकि हम इसमें आसानी से डोरी को अटैच कर सकें। तो कुर्ती हमारी बनके बिल्कुल रेडी है। तो ये जो बटन्स हैं इनको मैं बिल्कुल मैचिंग मैंने किए हैं वाइट एंड ब्लैक, तो इनको हम ऐसे कोई भी डिज़ाइन देके तो लगा सकते हैं। तो ये देखिए ये कुर्ती बनके रेडी है और बहुत ही ब्यूटीफुल ये कुर्ती बनके रेडी हुई है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरे चैनल में आपको ऐसी ट्रेंडी और ब्यूटीफुल कुर्तीज़ सीखने के लिए मिलेंगी और मेरे चैनल में आपको ब्यूटी एंड stitching से रिलेटेड और भी बहुत सी वीडियोस मिलेंगी।